Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। Magnet Brains आपको अभी तक 100% फ्री एजुकेशन देता रहा है और आगे भी देता रहेगा, क्योंकि हमारा ये विश्वास है कि सभी को बराबर हक है शिक्षा प्राप्त करने का, तो इसमें किसी तरह की बाधा नहीं पड़नी चाहिए। इसीलिए हम आपके लिए 100% फ्री एजुकेशन लेकर आते हैं। जहाँ तक आपको ये फ्री एजुकेशन तो हमारा चैनल दे ही रहा है, लेकिन साथ ही साथ अब आपकी पढ़ाई को और भी आसान बनाने के लिए हम लेकर आए हैं बुक्स और ई बुक्स। ये बुक्स और ई बुक्स आपको किंडरगार्टन से लेकर class 12 तक के सभी सब्जेक्ट्स के लिए मिल रही है। बुक्स तो हम बहुत सारी परचेज कर लेते हैं, लेकिन तब भी हमारे लिए पढ़ना थोड़ा टफ रहता है। अब इस इस जो सिचुएशन होती है ना कि हम कैसे पढ़ें, क्या करें, तो इसको भी हमने थोड़ा आपके लिए आसान बना दिया है। कैसे? हम जो आपको बुक दे रहे हैं ये अलग-अलग कैटेगरीज की दे रहे हैं। जैसे कि हम लोग किसी भी चैप्टर का डिटेल एक्सप्लेनेशन पढ़ते हैं तो हम क्या होता है उसका हमने एक ऐसी बुक निकाल दी जिसमें आपके सारे ही चैप्टर के एक्सप्लेनेशन रहेंगे, अर्थात हमारी एक हो जाएगी थ्योरी बुक। फिर उसके बाद हम करते हैं एनसीईआरटी सोल्यूशन, तो एक बुक हमारी हो गई एनसीईआरटी सोल्यूशन बुक। फिर उसके बाद हमने एमसीक्यूज़ किए तो एक एमसीक्यूज़ बुक हो गई। एक हमने किया कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, तो एक हो गई कंप्लीट चैप्टर रिवीजन। हम सैम्पल पेपर करते हैं तो एक बुक हमारी सैम्पल पेपर ये सोल्यूशन बुक हो गई। तो इस तरीके से अलग अलग कैटेगरीज की बुक आपके लिए रेडी कर दी गई है। बस अब है आपको ले प्राप्त कर कर पढ़ाई करना। अब ये आप सबसे बड़ी समस्या ये आती है कि हम प्राप्त कैसे करें, तो उसके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक दिया गया है। उस लिंक को आप क्लिक करेंगे तो उसके अंदर एक फॉर्म है, उस फॉर्म को फिल करिए, सबमिट करेंगे जब तो हमारा एक टीम मेंबर जल्द ही आपसे कांटेक्ट करेगा इस बुक्स के रिकॉर्डिंग। तो बस आप बुक्स भी प्राप्त करिए और पढ़ाई को आसान बनाइए। ये तो हो गई एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो हम आपके लिए लेकर आए थे। अब आ जाते हैं आज के वीडियो पर। आज का वीडियो जैसा कि आप देख रहे हैं ये है magnet brain test paper for class third to twelfth all subjects. वो भी क्या है, 100% फ्री। क्यों? क्योंकि हमारा जो प्लेटफॉर्म है आपको 100% फ्री एजुकेशन देता है। तो यहाँ पर ये जो टेस्ट पेपर हैं ये आपको 100% फ्री मिल रहे हैं, हर एक सब्जेक्ट के और हर सब्जेक्ट के हर एक चैप्टर के आपके लिए टेस्ट पेपर हम लेकर आ रहे हैं। अब ये टेस्ट पेपर जो है ये जो आपके इसको पहले आपको दो एक दो दिन पहले आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। तो चूंकि हम ये पूरा चैप्टर रिवाइज कर चुके थे, अच्छे से पढ़ चुके होते हैं, तब ये टेस्ट पेपर लेकर हम आ रहे हैं। तो जब आपको ये पीडीएफ मिल जाए तो आप इसको तुरंत ही सॉल्व करके रख लीजिए, क्योंकि उसके बाद हम ये ये सोल्यूशन वीडियो लेकर आपके लिए आ जाएंगे। अब इस टेस्ट पेपर में आपके पास में दो तरीके से प्रश्न रहेंगे, जिस फॉर्मेट में हमारे टेस्ट या एग्जाम में या रिवीजन में पूछे जाते हैं उस तरीके से, जैसे ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्ट दोनों तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, तो बस इसी मेथड में सारे ही हमारे पास सारे सब्जेक्ट के और सारे ही चैप्टर के इसी पैटर्न में हम आपके लिए यहाँ पर प्रश्न रहेंगे, यानी कि ऑब्जेक्टिव भी रहेंगे और सब्जेक्टिव भी रहेंगे, दोनों ही तरीके के।
तो चलिए अब करते हैं। अब आज का सवाल ये उठता है कि भाई कौन सा सब्जेक्ट है, कौन सी क्लास है। सब्जेक्ट तो आपको पता है कि जैसा कि हम हिंदी पढ़ाते हैं। अब आ जाती है क्लास, तो चलिए क्लास भी देख लेते हैं कौन सी है। तो आज की हमारी जो क्लास है वो है 12th Hindi core की बुक है आरोह भाग दो, उसका अध्याय जो है हम ले रहे हैं गद्य खंड से, kale megha pani de, अध्याय है तेरह। तो यहाँ पर हमने देखा था कि हमारे लेखक जो हैं वो किस तरीके से अंधविश्वासों से दूर भागते हैं। ये सारी चीज़ें इस बताई इस चैप्टर, ये चैप्टर में ही दिखाया गया है किस तरीके से पानी नहीं बरसता, तो कैसे इंद्र सेना निकलती है पानी लेने के लिए। जो पानी हमने संभाल कर रखा है पानी ना होने की वजह से, कमी की वजह से, वो पानी हम इंद्र सेना के ऊपर फेंक देते हैं। तो लेखक इस चीज़ से बिल्कुल संतुष्ट नहीं है। ये सारी चीज़ें हैं जिस पे उनकी जीजी से लेकर बहस भी हो जाती है। तो हमने ये पूरा पार्ट अच्छे से डिटेल एक्सप्लेनेशन किया हुआ है। NCERT solution, MCQs, complete chapter revision total हम कर चुके हैं। तो अब हमारे पास क्या है कि अब जब हम चैप्टर अच्छे से समझ चुके हैं तो अब हमें टेस्ट दे देना चाहिए ताकि हम ये देखें तो कि हमें अच्छे से समझ में आया कि नहीं। तो टेस्ट पेपर अभी तक आप सॉल्व कर चुके होंगे, तो अब हमें यहाँ पर इसका सोल्यूशन करना है। तो फटाफट आप आंसर अपने मिलाते जाइएगा। तो यहाँ पर जैसे हमने बताया था कि ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों ही तरह के आपके पास प्रश्न हैं। तो सबसे पहले हमारे पास आ रहा है गद्यांश आधारित बहुविकल्पीय प्रश्न, यानी कि गद्यांश पढ़ना है और इस पर आधारित हमारे एमसीक्यूज क्वेश्चंस दिए हैं, उन्हें हमें करना है। तो ये है गद्यांश संख्या एक, शुरू करते हैं पढ़ना। मैं असल में था तो इन्हीं मेढक मंडली वालों की उम्र का, पर कुछ तो बचपन के आर्य समाजी संस्कार थे और एक कुमार सुधार सभा कायम हुई थी, उसका उपमंत्री बना दिया गया था। सो समाज सुधार का जोश कुछ ज्यादा ही था। अंधविश्वासों के खिलाफ जो तर्कस में तीर रख कर घूमता रहता था, मगर मुश्किल यह थी कि मुझे अपने बचपन में जिससे सबसे ज्यादा प्यार मिला वे थी जीजी। यूं मेरे रिश्ते में कोई नहीं थी, उम्र में मेरी माँ से भी बड़ी थी, पर अपने लड़के बहू सबको छोड़कर उनके प्राण मुझी पर बरसते थे। और वे थी उन तमाम रीति रिवाजों, तीज त्योहारों, पूजा अनुष्ठानों की खान, जिन्हें कुमार सुधार सभा का यह उपमंत्री अंधविश्वास कहता था और उन्हें जड़ से उखाड़ फेंकना चाहता था। तो हमारे लेखक क्या थे, वो बचपन से आर्य समाजी रहे और साथ ही साथ कुमार सभा के उपमंत्री होने के कारण ये सारी चीज़ें उनसे कहीं ना कहीं वो इन अंधविश्वासों से बिल्कुल ही अलग थे। मगर जो सबसे ज़्यादा उन्हें प्यार करती थी जीजी, वो ये सारी चीज़ों को मानती थी, इसलिए जो ये तर्क वितर्क होते रहते थे इससे वो बड़ा परेशान रहते थे। अब इस पर आधारित प्रश्न देखिए क्या है, कुमार सुधार सभा क्या थी, क्या था वो? समाज में व्याप्त अंधविश्वासों के खिलाफ संघर्ष करने वाली सभा, समाज के युवा वर्ग को सुधारने वाली सभा, समाज में गंदगी को साफ करने वाली सभा, समाज से अलग विचारधारा लेकर चलने वाली सभा। तो क्या सभा थी? वो थी समाज में व्याप्त अंधविश्वासों के खिलाफ संघर्ष करने वाली सभा। यानी कि समाज में तो अंधविश्वास है उनको सभी को सिरे से वो नकार दिया करती थी। प्रश्न संख्या दो है, लेखक को कुमार सुधार सभा में कौन सा पद मिला था? किस तरह का पद था उन्हें? सचिव, उपमंत्री, मंत्री या उपमंत्री? तो क्या था उनको? उनको मिला हुआ था उपमंत्री का पद। लेखक को किसके खिलाफ जंग जारी रहती थी? किसके खिलाफ? जीजी के, अंधविश्वासों के, प्रेम विवाह के या बाल संस्कार के? तो उनकी जंग जारी रहती थी अंधविश्वासों के खिलाफ, क्योंकि वो जिस जो है सभा के सदस्य थे, उपमंत्री थे, उसका कार्य ही था अंधविश्वासों को दूर करना। जीजी का लेखक से क्या संबंध था? जीजी का लेखक से किस तरीके का संबंध था? माँ बेटे का, बड़ी बहन छोटे भाई का, अध्यापिका छात्र का या रिश्ते में कोई संबंध नहीं था। तो जीजी के साथ जो है उनका कोई भी संबंध नहीं था, लेकिन तब भी वो उसे एक माँ बेटे की तरह प्यार करती थी। तो एक्चुअल क्या था? कोई संबंध नहीं था। प्रश्न संख्या पांच है, गद्यांश के आधार पर जीजी की विशेषता क्या है? वो किस तरीके की लेडी है ये आपको बताना है। लेखक के दूर के रिश्तेदार, रीति रिवाजों में विश्वास रखने वाली, अंधविश्वासों का विरोध करने वाली, लेखक से ईर्ष्या द्वेष रखने वाली। तो उनकी क्या विशेषता है? वे है रीति रिवाजों में विश्वास करने वाली। हमारी जो परंपरा में रीति रिवाज है उन पर वो बहुत ही ज्यादा विश्वास करती थी। अब आ गए हम अपने दूसरे गद्यांश पे, बहुत ध्यान से पढ़ेंगे इसको भी। देख बिना त्याग के ध्यान नहीं होता। अगर तेरे पास लाखों करोड़ों रुपए हैं और उसमें से तू दो चार रुपए किसी को दे दे तो यह क्या त्याग हुआ? त्याग तो वह होता है कि जो चीज तेरे पास भी, भी कम है, जिसकी तुझको भी जरूरत है, तो अपनी जरूरत पीछे रखकर दूसरे के कल्याण के लिए उसे दे, तो त्याग तो वह होता है। दान तो वह होता है, उसी का फल मिलता है। मतलब दान एक्चुअली या वो होता है जो चीज़ें हमें बहुत ज़रूरत होती हैं और हमारे पास कम होती हैं, हम उसको दान दें तो भगवान हमसे खुश होकर उसे वो सारी चीज़ें हमको चार गुना करके देंगे। फल वल कुछ नहीं मिलता, सब ढकोसला है। मैंने कहा तो पर कहीं मेरे तर्कों का किला पस्त होने लगा था, मगर मैं भी जिद्द पर अड़ा रहा। तो किस तरीके से उन्होंने जब अंधविश्वास का विरोध किया लेखक ने, तो जीजी ने जो तर्क दिए उसमें से एक तर्क यहाँ पर हमारे सामने प्रस्तुत किया है। इस पर प्रश्न है, गद्यांश में ध्यान के लिए किसे आवश्यक माना गया है? किसको आवश्यक माना गया है? इच्छा शक्ति को, धन को, त्याग को या उपलब्ध साधनों को? तो दान के लिए आवश्यक माना गया है त्याग को, अर्थात हमें जो चीज प्रिय है हम उसको ध्यान दें तो वो क्या होता है? त्याग होता है।
किस प्रकार के त्याग को उत्तम माना गया है? जिसका अभाव हो वह दान देना, जिस जितना पास हो उसमें से थोड़ा दान देना, जितना आवश्यक ना हो उसे दान देना, उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर कैसा दान देना जो है वो उत्तम माना गया है? जिसका अभाव हो उसका दान देना, अर्थात हमारे पास जिस चीज़ की कमी हो वो चीज़ अगर हम दान देते हैं तो वो उत्तम होता है। प्रश्न संख्या आठ है, किस त्याग का फल हमें मिलता है? किस तरह का त्याग हम करें तो हमको फल मिलेगा? अपनी ज़रूरत को पूरा करके बचा हुआ देना, अपनी ज़रूरत पीछे रखकर दूसरे के कल्याण के लिए देना, अपनी ज़रूरत का पहला पहले ध्यान रखना, अपनी ज़रूरत को सामने रखकर दूसरे को ना देना। तो यहाँ पर कैसा त्याग है जो हमें फल देता है? वो है अपनी ज़रूरत पीछे रखकर दूसरे के कल्याण के लिए दान देना। प्रश्न संख्या नौ है, फल वल कुछ नहीं मिलता सब ढकोसला है, कथन किसका है? ये कथन किसने बोला? जीजी ने, उपदेशक ने, आम आदमी ने या लेखक ने? ये जो वक्तव्य है ये बोला हमारे लेखक ने कि फल वल कुछ नहीं मिलता है, ये सब ढकोसला है, यानी कि सिर्फ मानने की बातें हैं, ऐसा कुछ होता नहीं है। प्रश्न संख्या दस है, तर्कों का किला होना, तर्कों का किला होने से क्या तात्पर्य? उन्होंने बोला ना कि तर्कों का किला ध्वस्त होने लगा, तो यहाँ तर्कों का किला होने से क्या मतलब है? विचारों की शक्ति समाप्त होना, तर्क के स्तर पर हार जाना, सब कुछ समाप्त होना, बुरी तरह घायल होना। तो तर्कों का किला होने से तात्पर्य है तर्क के स्तर पर हार जाना, अर्थात हम किसी से आर्ग्यूमेंट कर रहे हों और जो है हम उससे हार जाएं, तो क्या कहते हैं? तर्कों का किला पस्त हो जाना, अर्थात हम हार गए। अब हम आ गए हमारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी कि वर्णात्मक प्रश्न में। जितने ऑब्जेक्टिव थे हमने कर लिए फटाफट, अब हम फटाफट सब्जेक्टिव क्वेश्चंस पर आ जाते हैं, इनको ध्यान से करेंगे। प्रश्न संख्या 11 है, बच्चों की टोली इंद्र भगवान से किस प्रकार बारिश करवाने के लिए प्रार्थना करती है? अब वो क्या है, वो बच्चे जो हैं, बच्चों की जो टोली है वो सा, अपने सारे कपड़े उतार देते हैं, खाली जो है वो अंडरगारमेंट्स में आकर मतलब जो है सिर्फ निक्कर वगैरह पहन के निकलते हैं और जो है kale megha pani de करके गाना है उसको गाते हुए और हर घर के सामने से निकलते थे और हर घर से जो है कोई ना कोई उनके ऊपर पानी डालता था और जो गीले हो जाते थे मिट्टी में लोट-पोट करते थे और इसी तरीके से वो गाना गा के इंद्र भगवान से पानी की प्रार्थना करते थे। तो क्या था, जब इंद्र सेना घर घर जाकर पानी मांगती थी तब पानी की कमी के बाद भी लोग अपने घरों में रखा पानी उनके ऊपर डाल देते थे। उसके बाद वे भीगे बदन मिट्टी में लेटते हुए पानी फेंकने से उत्पन्न कीचड़ को हाथ पांव बदन पेट पर सब पर मलकर गंगा मैया की जय बोलते हुए काले बादलों से पानी बरसाने की प्रार्थना करते थे। तो यहाँ पर एक एक से ये बोला जाएगा कि वो इंद्र भगवान के लिए पानी को एकत्र कर रहे थे कि इंद्र भगवान पानी की वर्षा करें।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेखक अपनी बुद्धि के अनुसार किस बात को मानने से मना करता है? वो बुद्धि के अनुसार किस चीज को, दीदी के तर्क को, मतलब वो बोलते हैं ना अंधविश्वास कि पानी फेंको, ये सारी चीज़ों को वो बिल्कुल भी मानने के लिए मना करते हैं, क्योंकि ये समाज में व्याप्त एक अंधविश्वास है उनका मानना। तो जितने भी अंधविश्वास है वो उन सभी को जो है सिरे से खारिज करते हैं। क्या है, लेखक के अनुसार समाज में अंधविश्वास इन लड़कों की टोली को लेकर फैला हुआ है। लेखक इस बात से दुखी होता है कि जहां चारों ओर पानी की इतनी कमी है, वहीं लोग बड़ी कठिनाई से इकट्ठा किया हुआ पानी उन लड़कों पर फेंक कर बर्बाद कर देते हैं। अब देखिए, एक तो पानी की कमी है और ऊपर से जो आपने इकट्ठा किया मुश्किल से वो सारा पानी आप फालतू में फेंक रहे हो, तो ये क्या एक तरीके से बर्बादी भी है और अंधविश्वास भी है। वास्तव में उन्हें यह पानी अपने उपयोग के लिए रखना चाहिए, इसीलिए लेखक अपनी बुद्धि के अनुसार यह बात मानने से मना कर देता है। क्योंकि जीजी जब बोलती हैं कि तुम पानी डालो तो मना कर देता है कि हम पानी नहीं डालेंगे, क्योंकि उनकी बुद्धि के हिसाब से ये पानी की बर्बादी थी जिसे हमने इतनी मेहनत करके जमा किया था, इसलिए वो इसके लिए मना कर देते हैं। लेखक जीजी के किन किन कामों को करता था? तो उनके एक्चुअली वो अब एज में बहुत ज़्यादा एजेड थी, तो उनके सभी कामों को करना ये कार्य वो किया करते थे। कैसे काम थे वो? जैसे जीजी की खुशी के लिए लेखक को वे सभी काम करने पड़ते थे जिन्हें वह अंधविश्वास मानता था। उसे सारे पूजा पाठ अनुष्ठान पूरे करने पड़ते थे। वह दिवाली पर कौड़ियों से गोवर्धन और सतिया बना, बनाता था, जन्माष्टमी पर झांकी भी सजाता था और पंजीरी बांटता था। हर छठ पर कुल्लियों में भूजा भरता था। तो मतलब वो सारे जो तीज त्योहार के जितने भी रीति रिवाज होते हैं, जिनको हमारे लेखक जो हैं अंधविश्वास माना करते थे, जीजी की खुशी के लिए उन्हें वो सारे ही कार्य करने पड़ते थे। प्रश्न संख्या चौदह है, kale megha pani de संस्मरण में लेखक ने लोक प्रचलित अंधविश्वासों लोक प्रचलित विश्वासों को अंधविश्वास कहकर उनके निराकरण पर बल दिया है। इस कथन की विवेचना कीजिए। यानी कि लोग जिन चीज़ों पर विश्वास करते थे, हमारे लेखक ने उन सभी को अंधविश्वास कहा है। तो अब आपको यहाँ पर बताना है कि इनसे हम कैसे बच सकते बच सकते हैं, निराकरण हमें इनका करना है, तो वो आप यहाँ पर बताएंगे। लेखक ने इंद्र सेना के कार्यक्रमों को अंधविश्वास का नाम दिया। आप आम आदमी इंद्र सेना के काम को लोक प्रचलित विश्वास कहते हैं, परंतु लेखक ने इन्हें गलत बताया है। लेखक इन अंधविश्वासों को खत्म करने के लिए कहता है क्योंकि इन्हें दूर करने में से ही समाज का विकास हो सकता है। अगर लेखक, उनका मानना है कि अगर हम समाज से इन सारी चीज़ों को दूर कर देंगे तभी समाज जो है विश्वास जो है वो विकास कर पाएगा। अगर वो इस तरीके के अंधविश्वास में डूबा रहेगा तो वो किसी तरीके से डेवलपमेंट की ओर नहीं बढ़ सकता, आधुनिकता की ओर नहीं बढ़ सकता है।
प्रश्न संख्या पंद्रह है, लेखक के इंद्र सेना के बारे में क्या विचार हैं? उनको ये इंद्र सेना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। जो लेखक थे तो उसी उम्र के, जिस उम्र में, जिस उम्र के लड़के इंद्र सेना में शामिल थे, लेकिन जो इंद्र सेना कार्य किया करते थे वो पूरी तरीके से उन्हें अंधविश्वास लगा करता था, तो इसलिए वो इंद्र सेना को बिल्कुल ही नापसंद करते थे। गांव में जब सूखे की स्थिति होती तो बालकों की टोली कीचड़ से लथपथ होकर बादलों के बरसने के लिए विनती करती। लेखक इसे अंधविश्वास मानता है। लेखक को यह गलत इसलिए लगता है कि एक ओर सूखे के कारण पानी के अभाव में लोग मर रहे हैं, दूसरी ओर ऐसी स्थिति में घर में रखे हुए कीमती पानी से इंद्र सेना का नहाना उस संकट को और बढ़ाता है। लेकिन लोगों का अंधविश्वास है कि इंद्र सेना में उपस्थित लड़कों की पुकार सुनकर इंद्र देवता प्रसन्न होकर धरती की प्यास बुझाकर सभी प्राणियों को नया जीवन प्रदान करेंगे। तो यहाँ पर इंद्र सेना द्वारा किया गया ये कार्य उन्हें बिल्कुल भी समझ में नहीं आता कि इस तरीके से पानी जो हमारी इतनी मतलब हमारी बेसिक नीड होती है और कमी होने के कारण जिसे हमने इकट्ठा करके रखा है उसे हम इंद्र सेना पे बर्बाद कर दें, सिर्फ इस विश्वास के साथ कि इंद्र भगवान से वो लोग प्रार्थना कर रहे हैं कि पानी बरसाएं, तो ये सीधे सीधे एक अंधविश्वास है और पानी की बर्बादी है, इसलिए वो इंद्र सेना को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते थे। प्रश्न संख्या 16 है, kale megha pani de पाठ के आधार पर जल और वर्षा के अभाव में गांव की दशा का वर्णन कीजिए। जब गांव में पानी नहीं बरसता है और धीरे धीरे जो है, क्योंकि वहां के पोखर कुएं सभी सूखने लगते हैं, तो फिर वहां की दशा किस तरीके की हो जाती है, ये आपको पाठ के आधार पर वर्णित करना है। गली मोहल्ला गांव शहर हर जगह लोग गर्मी के कारण बेहाल थे, गर्मी थी। जेठ मास के बीतने के बाद आषाढ़ के भी पंद्रह दिन बीत चुके थे, पर बारिश होने का कोई लक्षण नहीं था। कहते हैं ना आषाढ़ मास में पानी बरसने लगता है, लेकिन पानी नहीं बरसा था, पंद्रह दिन बीत चुके थे। कुएं सूखने लगे, नलों में पानी नहीं आता था, खेत की मिट्टी सूख कर पत्थर हो गई थी, पपड़ी पड़कर अब खेतों में दरारें भी पड़ने लगी थी, झुलसा देने वाली लू चलती थी, ढोर ढंगर प्यास से मर रहे थे, पर प्यास बुझाने के लिए पानी कहीं ही भी उपलब्ध नहीं था। अब ग्रामीण लोगों के पास कोई उपाय ना होने के कारण वे पूजा पाठ में लग गए। अंत में इंद्रसेना भी इसी उद्देश्य से निकल पड़ी। तो भाई भाई जेठ मास की गर्मी मतलब आप समझ लीजिए समर्स की जो गर्मी होती है, जेठ मास आप हो, पड़ता है मई, मई में, ठीक है, अप्रैल से जो है शुरू होती है गर्मी, अप्रैल मई और जू, जून तक जो है गर्मी पड़ती है, फिर उसके बाद मिड ऑफ द जून जो है वो बारिश होना शुरू होती है। तो तब तक जो है ना इतनी सारी गर्मी पड़ चुकी होती है, चारों तरफ पानी के जितने भी स्रोत होते हैं वो सूख चुके होते हैं, और गांव में भाई यही स्रोत जो है वो पानी आने का मुख्य कारण होता है, जैसे कुएं हैं, तालाब हैं, नदियां हैं, इनमें भी पानी कम हो जाता है चारों तरफ, तो सभी प्राणी तड़प रहे होते हैं, इवन जानवरों को भी पानी नहीं मिलता है। तो ये कंडीशन है, खेत भी सूख चुके होते हैं क्योंकि उनमें भी पानी नहीं मिल रहा, तो पानी की बहुत बेसब्री से इंतज़ार किया जाता है।
प्रश्न संख्या सत्रह है, लेखक इंद्र सेना या मेढक मंडली के कार्यों को सराहनीय क्यों नहीं मानता? अब पूरा गांव तो पूरा उन पे विश्वास करता है इंद्र सेना और मेढक मंडली पे कि भाई इन पे हम पानी डालेंगे तो जल्दी बारिश होगी। लेकिन लेखक को ये कार्य बिल्कुल ही अंधविश्वास से पूर्ण लगता है कि इसके करने से पानी कैसे बरस सकता है। तो क्या है, इंद्र सेना या मेढक मंडली के सदस्य पानी की कमी के उपरांत भी पानी को अपने ऊपर डलवाकर फिर कीचड़ में लेटते थे और ग्रामीण महिलाएं ऐसा करके हर्षित हुआ करती थी, यानी कि जो गांव की महिलाएं होती थी उन्हें करके बहुत अच्छा लगता था। उनके अनुसार हम जिस चीज का त्याग करेंगे वही चीज हमें बाद में पर्याप्त मात्रा में प्राप्त होगी। लेखक के अनुसार इंद्र सेना द्वारा ऐसा करना अंधविश्वास है क्योंकि इससे पानी की बर्बादी होती है। इसे लेखक इंद्र सेना या मेढक मंडली के कार्यों को सराहनीय नहीं मानता था। मतलब वो इतना कार्य कर रहे हैं सभी की भलाई के लिए, वो सब लोग अप्रिशिएट करते थे गांव की, गांव के लोग, लेकिन हमारे लेखक को ये काम बिल्कुल पसंद नहीं आता था क्योंकि उन्हें लगता था ये पानी की बर्बादी और अंधविश्वास है। प्रश्न संख्या 18 है, लेखक किस विचारधारा को मानने वाला था, उस विचारधारा का उन पर क्या असर पड़ा? तो वो क्या थे, वो आर्य समाजी विचारधारा के मानने वाले थे और समाज सुधार के उपमंत्री भी थे, तो वो अंधविश्वासों को बिल्कुल भी नहीं मानते थे। तो इसके कारण जो है अक्सर उनकी जीजी से भी बहस हो जाया करती थी। लेखक आर्य समाजी विचारधारा को मानने वाला था। आर्य समाजी अंधविश्वासों पर सीधा प्रहार करते हैं। अगर आप किसी आर्य समाजी व्यक्ति को जानते हैं तो वो इस तरीके के अंधविश्वासों को बिल्कुल भी नहीं मानते हैं। किशोरों को जागृत करने वाली संस्था कुमार सुधार सभा का उपमंत्री लेखक ही था। इस कारण वह इंद्रसेना द्वारा पानी मांगने को अंधविश्वास समझता था। लेखक अंधविश्वासों के विरुद्ध लोगों को सजग करता था। लेखक का मानना था यदि इंद्र महाराज से इंद्र सेना पानी दिलवा सकती है तो खुद अपने लिए पानी क्यों मांग रही है। इस अंधविश्वास के कारण ही ये सभी मोहल्लों का पानी नष्ट करवाते फिर रहे हैं। इन्हीं अंधविश्वासों ने हमें अंग्रेजों का गुलाम बना दिया। अतः लेखक अंधविश्वासों के विरुद्ध ही रहा करता था। तो यहाँ पर उनका एक तर्क ये भी था कि अगर ये पानी दिला सकते हैं तो अपने लिए पानी क्यों मांग रहे हैं, भाई ये इंद्र भगवान से ही पानी मांग लेते अगर हमें ये पानी दिला सकते हैं। तो इस तरह के अंधविश्वासों ने ही हमें क्या किया, अंग्रेजों का गुलाम बनाकर रखा। ये एक तर्क भी हमारे लेखक ने यहाँ पर प्रस्तुत किया है। प्रश्न संख्या 19 है, इंद्रसेना पर पानी फेंकने ना फेंकने के बारे में जीजी और लेखिका के विचारों की तुलना कीजिए। फेंकना और नहीं फेंकना, तो इसमें बहुत सारे तर्क हुए थे दोनों के बीच में, उन्हीं विचारों को हमें यहाँ पर रखना है।
जीजी के अनुसार इंद्रसेना पर पानी डालना जल की बर्बादी नहीं थी, बल्कि यह त्याग की भावना थी। वे मानती थी कि जिस प्रकार किसान अनाज उगाने से पहले कुछ अनाज धरती में बोता है, उसी प्रकार गांव वाले इंद्रसेना पर पानी फेंकते हैं, जिससे भगवान खुश होकर वर्षा करके धरती को हरा भरा कर सकते हैं। लेखक को यह बात अंधविश्वास लगता था। अब देखिए क्या जीजी का मानना क्या था, जिस प्रकार से किसान खेत में बीज बोता है और बीज बोने के बाद ही लहलहाती फसल बढ़िया बढ़िया उगती है, तो यहाँ लेखक ने पहले जो उसके पास जो अनाज था उसमें से उसने वो अनाज का त्याग किया, तभी तो इतनी और उससे चार गुना दस गुना जो है अनाज उसको मिला, इतना बढ़िया अनाज, तो ये त्याग था। तो उसी तरीके से यहाँ हम क्या कर रहे हैं, पानी की बुआई कर रहे हैं और ईश्वर जब इससे खुश हो जाएंगे तो वर्षा करेंगे और पूरी धरती हरी भरी हो जाएगी। लेकिन इसके विपरीत हमारे लेखक का तर्क क्या था, लेखक लेखक को यह सब अंधविश्वास लगता था और जल की बर्बादी भी लगती थी। हम लेखक के इस विचार से सहमत हैं क्योंकि जल को बर्बाद करना उचित नहीं कहा जा सकता। अतः कहा जा सकता है कि इंद्रसेना के विषय में लेखक और जीजी की राय में पर्याप्त अंतर है, लेकिन मेरे विचार से लेखक की राय अधिक तार्किक है। अगर हम तर्क शक्ति के हिसाब से देखें तो लेखक बिल्कुल सही कह रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर जहाँ पानी इतना कम है उस तरीके से पानी की बर्बादी करना ये बिल्कुल भी सही नहीं है। भाई बारिश के जो अपने रीजंस होते हैं उस वजह से नहीं हुई है, तो जब वो सारी कंडीशंस बनेंगी तो वर्षा होगी। खाली इस तरीके से पानी को बर्बाद करने से कंडीशंस तो नहीं बनेंगी बारिश होने की। तो इसलिए हम जो है लेखक की राय से सहमत हैं कि जो है पानी की बर्बादी हमें नहीं करनी चाहिए और ये मान्यता एक अंधविश्वास है। प्रश्न संख्या 20 है, लेखक अपने आप को कब बेबस महसूस करने लगता था, कौन सी कंडीशन थी? भाई जीजी के तर्कों के आगे वो अपने आप को बेबस महसूस करने लगते थे। जिस भाई एक तो एक उम्र में बहुत बड़ी थी, उनसे बहुत प्यार करती थी, तो अगर वो रूठ जाते थे तो मनाती थी और फिर वो जो तर्क देती थी उसके आगे हमारे लेखक बेबस हो जाया करते थे। लेखक की एक जीजी थी जो उम्र में उनकी माँ से भी बड़ी थी। जीजी का ये स्नेह लेखक पर बहुत अधिक था। जीजी सभी पूजा पाठ व अनुष्ठानों को मानती थी जिसका लेखक विरोध करता था, परंतु वह स्पष्ट रूप से विरोध की अभिव्यक्ति नहीं कर पाता था। मतलब वो ये सारे अनुष्ठान रीति रिवाज को नहीं मानते थे, लेकिन अब जीजी उन्हीं से करवाती थी तो वो पूरी तरीके से खुल के अपना विरोध व्यक्त नहीं कर पाते थे। जब दीदी इंद्रसेना पर पानी फेंकने जा रही थी तब लेखक इस तरह से पानी की बर्बादी को देखकर उनका विरोध करने लगे, परंतु दीदी लेखक के विरोध को नहीं मानती हैं और लेखक जीजी के स्नेह के सामने स्वयं को लाचार और बेबस महसूस करने लगते हैं। तो किस तरीके से वो बोलती, पहले तो वो बोलती है लेखक से कि तुम पानी डालो जाके, तो वो मना कर देते हैं। तो जीजी खुद इतनी एज में लड़खड़ाते हुए भरी बाल्टी लेकर पानी डालने जाती हैं। तो फिर मतलब यहाँ पर वो अपने आप को जो है बेबस इसलिए महसूस करते हैं क्योंकि वो इतना प्यार करती हैं, तो वो जो तर्क देती हैं उसके आगे भी वो बेबस हो जाती हैं।
तो इस प्रश्न के साथ हमने फटाफट अपना ये चैप्टर कंप्लीट कर लिया। आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कि आंसर्स हम किस तरीके से लिखेंगे। तो आगे और बहुत सारे चैप्टर्स हैं, हम सभी चैप्टर्स का यहाँ पर टेस्ट पेपर लेकर आ रहे हैं, तो बिल्कुल रेडी रहिए इन सारे टेस्ट पेपर को सॉल्व करने के लिए। Magnet Brains अब आपके लिए लेकर आया है बुक्स और ई बुक्स। ये बुक्स और ई बुक्स आपको मिल रही हैं किंडरगार्टन से लेकर class 12 तक के सभी सब्जेक्ट्स के लिए। इनको हमने अलग-अलग कैटेगरीज में आपकी सुविधा के लिए तैयार किया है। जैसे कि हम पढ़ते हैं एनसीईआरटी सॉल्यूशंस, तो हमारी एक बुक हो गई एनसीईआरटी सॉल्यूशन। हम सैम्पल पेपर्स करते हैं तो एक हमारी book sample paper solution book है। हमने एमसीक्यूज किए तो एक बुक हमारी एमसीक्यूज बुक हो गई। इस तरीके से अलग-अलग कैटेगरीज में हमारे पास बुक हैं, तो आप अपनी पढ़ाई को और आसान करने के लिए इन बुक्स को प्राप्त कर सकते हैं। इनको प्राप्त करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिए एक लिंक दी गई है, उस लिंक के अंदर एक फॉर्म है, उसे फिल करके सबमिट कीजिए। हमारा एक टीम मेंबर जल्द ही आपसे कॉन्टेक्ट करेगा। Thank you for watching, bye bye.